मेरे प्यारे देश्वासियों, आज 30 मई को हम मन की बात कर रहें और संयोग से ये सरकार के 7 साल पूरे होने का भी समय है इन वर्षों में देश सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के मंतर पर चला है देश की सेवा में हर क्षण समर्पित भाव से हम सभी ने काम किया है मुझे कई साथ्यों ने पत्र भेजे हैं और कहा है कि मन की बात में साथ साल की हमारी आपकी इस साजी यातरा पर भी चर्चा करूँ साथ्यों इन साथ वर्षों में जो कुछ भी उपलब दी रही है वो देश की रही है देश वाच्यों की रही है कितने ही राष्ट्रिय गवरों के ख्षण हमने इन वर्षों में साथ मिलकर अनुभव किये है जब हम ये देखते हैं कि अब भारत दूसरे देशों की सोच और उनके दबाव में नहीं अपने संकल्प से चलता है तो हम सब को घर्व होता है। जब हम देखते हैं कि भारत अपने खिलाव साजिस करने वानों को मुहतोड जवाब देता है तो हमारा आत्मविश्वास और बढ़ता है। जब भारत राष्ट्रिय सुरक्षा के मुद्दों पर समझोता नहीं करता जब हमारी सेनाओं की ताकत बढ़ती हैं तो हमें लगता है कि हाँ हम सही रास्ते पर हैं। सात्यों मुझे कितने ही देश्वास्यों के संदेश उनके पत्र देश के कौने कौने से मिलते हैं। मुझे आध हैं एक आधिवासी इलाके से कुछ साथकों ने मुझे संदेश बेजा था कि सड़क बनने के बार पहली बार उन्हें ऐसा लगा कि वो भी बाकी दुनिया से जुड़ गए हैं। ऐसे ही कहीं कोई बेंग खाता खुलने की खुशी साजा करता है तो कोई अलग-अलग योजनों की मदद से जब नया रोजगार शुरू करता है तो उस खुशी में मुझे भी आमंतरित करता है। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे गाउं से एक परिवार ने जल जीवन मिशन के तहट घर में लगे पानी के नल की एक फोटो वेजी। उन्होंने इस फोटो का कैप्शन दिखा था मेरे गाउं की जीवन धारा ऐसे कितने ही परिवार है। आजादी के बाद साथ दसकों में हमाने देश के केवल साड़े तिन करोड ग्रामिन घरों में ही पानी के कनेक्शन थे। लेकिन पिछले 21 महिनों में ही साड़े चार करोड घरों को साब पानी के कनेक्शन दिये गए हैं। इन में से 15 महने तो कुरोना कल गही थे। इसी तरह का एक नया विश्वास देश में आईश्मान योजना से भी आया है। जब कोई गरीब मुप्त इलाज से स्वस्थ होकर गर आता है तो उसे लगता है कि उसे नया जीवन मिला है। उसे भरोसा होता है कि देश उसके साथ है। ऐसे कितने ही परिवारों का आशिर्वाचन करोडों माताओं का आशिर्वाद लेकर हमारा देश मजबुती के साथ विकास के और अग्रेसर है। साथियों, इन साथ सालों में भारत ने डिजिटल लेंदेन में दुनिया को नई दिशा जिखाने का काम किया है। आज किसी भी जगह जितनी आसानी से आप चूटकियों में डिजिटल पेमेंट कर देते हैं, वो कोरोना के इस समय में भी बहुत उप्योगी साबित हो रहा है। आज स्वच्चता के प्रती देश वाच्चों की गंबीरता और सतरता बढ़ रही है। हम रिकोर्ड सेटलाइट भी प्रक्षेपित कर रहे हैं और रिकोर्ड सरके भी बना रहे हैं। इन साथ वर्षों में ही देश के अनेकों पुराने विबाद भी पूरी शान्ती और सहवार से सुल जाए गए हैं। पुरवत्तर से लेकर कश्मीर तक शान्ती और विकास का एक नया भरोसा जगा है। साथियों क्या आपने सोचा हैं ये सब काम जो दसकों में भी नहीं हो सके इन साथ सालों में कैसे हुए। इसलिए संभव हुआ क्योंकि इन साथ सालों में हमने सरकार और जनता से ज़्यादा एक देश के रुप में काम किया, एक टीम के रुप में काम किया, टीम इंडिया के रुप में काम किया, हर नागरिक ने देश को आगे बढ़ाने में एकाद एकाद कडम आगे बढ़ाने क प्यास किया है हाँ जहां सफलताएं होती हैं वहां परिक्षाएं भी होती हैं इन साथ सालों में हमने साथ मिलकर ही कई कठिन परिक्षाएं भी दी है और हर बार हम सभी मजबुद होकर निकले हैं कोरोना माहमारी के रूप में इतनी बड़ी परिक्षा तो लगातार चल रही ह ये तो एक ऐसा संकट है जिसने पुरी दुनिया को परिशान किया है कितने ही लोगों ने अपनों को खोया है बड़े-बड़े देश भी इसकी तबाई से बच नहीं सके हैं इस वैश्विक महामारी के बीच भारत सेवा और सहयोग के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है हमने पहली वेव में भी पूरे होसले के साथ लड़ाई लड़ी थी इस बार भी वाइरस के खिलाब चल रही लड़ाई में भारत विजई होगा दोगज की दूरी मास्क से जुड़े नियम हो और फिर वैक्सिन हमें डिनाई नहीं करनी है यही हमारी जीत का रास्ता है